बच्चो ये जो question आपके सामने है, ये question आपने कभी ना कभी neat की अपनी इस थैयारी में देखा जरूर होगा और सबसे मज़ेदार बात बच्चो यहाँ पर ये है कि जब आप इस question को बिल्कुल सही-सही concept का यूज़ करके solve करोगे, बिल्कुल सही-सही तरीके से इसको solve करोगे, तो बच्चो आपने देखा होगा, इसमें से एक भी option आपका match नहीं करेगा अगर आपने बिल्कुल सही concept लगा के solve करेगा, तो बच्चो एक भी option इसमें match नहीं करेगा, क्योंकि एक भी option इसमें correct है ही नहीं तो बच्चो हम यहाँ पर इस question को समझेंगे, यह देखने की कोसिस करेंगे, कि जब भी हमारे पास capacitor में dielectric होता है, हम कैसे पता करें कि कौन-कौन से capacitors with dielectric series में हैं, कौन से parallel में हैं बच्चो अगर आपको series parallel देखना आ गया न, dielectric के case में, तो ऐसे question आपसे तो कभी गलत नहीं होंगे, और इसमें छोटी से trick भी आपको बताएंगे, जससे बहुत quickly आप बता पाओगे, कि भई, यह यह series में है, और यह यह parallel में है, लेकिन इसके लिए आपको मेरी पूरी बा मैं एक दो important बात आपको बता रहा हूं, बहुत डंग से समझेगा जरा, जैसे मान लीजे बच्चो आपके पास यहाँ पर एक capacitor है, ठीक है, यह capacitor दिया गया है, और यहाँ पर हम dielectric कुछ इस तरीके से fill करते हैं, मान लीजे, कि मैंने आपसे बोला, कि यहाँ पर K1 है, पूरे में K2 है, और यहाँ पर मान लीजे, बच्चो केत्री है, ठीक है, इस तरीके से दे रखा है, मतलब बच्चो यहाँ पर K1 है, यहाँ पर K3 है, इस पूरे में क्या है, K2 है, बहुत ध्यान से सुनना जो मैं बोलने जा रहा हूँ अप, बच्चो हमें कैसे पता कि कौन-कौन से सिरीज में है और कौन-कौन से पैरलल में है तो सुनिए क्या करते हैं इसमें बचो अगर मैं आपको इसको इस तरीके से दिखाने की कोसिस करूँ कि जरा आप ऐसा समझो बचो अगर हम यह जो अपर हाफ प्लेट है इनको देखें और फिर एक बार लोवर हाफ प्लेट को देखें ठीक है एक बार में इसको कंसीडर करो और एक बार में इसको कंसीडर करो और जरा सोचो बचो अगर मैं यहां से यहां पर जाता हूँ मतलब एक प्लेट से दूसरी प्लेट में मैं जाता हूँ तो मुझे सबसे पहले क्या मिलेगा K1 और उसके बाद क्या मिलेगा K2, और फिर ये वाले प्लेट आ जाएगे, यनि कि प्लेट, K1, K2 और प्लेट, बाद सौन में आगे, अगर बचों मैं इस प्लेट से इस प्लेट पे जाता हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा K3 और K2 और फिर ये प्लेट आएगी, फिर से सुनो मैंने क्या बोला अगर मैं ऊपर वाली एक प्लेट से दूसरी प्लेट जाता हूँ तो मुझे K1, K2 और प्लेट मिल लई है और नीचे वाली एक प्लेट से दूसरी प्लेट जाते है तो मुझे K3, K2 और प्लेट मिल लई है इसका मतलब ही है बच्चो ये कि यहाँ पर जो आपको मिला है वो है K1, K2 और यहाँ पर आपको मिला है K3, K2 मतलब बच्चो ये combination इस combination से अलग है ठीक है बहुत जादा depth में नहीं जा रहे है जो मैं बोलना है सुनो द्यान से K1, K2 का combination उपर है और K3, K2 का combination नीचे है कोई भी बच्चा होगा कुछ नहीं पढ़ा होगा वो भी ये बता देगा कि भई ये combination इस combination से अलग है K2 भले ही same है लेकिन K1, K2 और K3, K2 का combination बिलकुल अलग है तो ये चीज इससे अलग है और बच्चो अगर ये अलग है तो आप मुझे बताईए क्या यहां की electric field और यहां की electric field same हो सकती है सोच के देखो माल लो आप बच्चो कोई battery लगा देते और आप उस battery से पूछते कि बताओ यहां जो लगा और यहां जो लगा है वो same है क्या लग है तो battery क्या कहती कि भई मेरे positive terminal से चलो तुम्हे K1 K2 मिलेगा negative plate पर आ जाओगे और अगर मेरे positive terminal से चलो तो तुम्हे नीचे मिलेगा K3 K2 तब तुम मेरे negative terminal पर आओगे तो battery क्या कह रही ऊपर वाला और नीचे वाला बिल्कुल अलग अलग रास्ता है इसका मतलब बच्चो क्या है कि यहां की जो electric field और यहां की जो electric field है वो अलग अलग होगी जेम नहीं हो सकती अगर यहां की इलेक्ट्रिक फिल्ड हो यहां की इलेक्ट्रिक फिल्ड सेम होती तो जितना पोटेंशल ड्रॉप यहां होता उतना ही पोटेंशल ड्रॉप यहां होता तो यह पूरा सेम पोटेंशल पे होता लेकिन क्योंकि यहां की electric field हो यहां की electric field बच्चो अलग-अलग है इसलिए यह पूरा same potential पर common potential पर नहीं हो सकता और अगर बच्चो यह पूरा same potential पर नहीं है तो आप यहां से काट नहीं सकते यहां से कट नहीं कर सकते और बहुत से बच्चे यहां पर गलती कर जाते हैं वो यहीं से कट कर देते हैं और यहां से कट करके क्या बना देते हैं ऐसा कुछ यहां से अलग कर दिया और यह ऐसा बना देते हैं कि यह K1, K3 हो गया, K2 हो गया, solve कर लेते हैं बिलकुल गलत है बच्चो यहां से तो तब काट सकते थे ना जब यह पूरा सेम पोटेंशल पे होता यह सेम पोटेंशल पे है ही नहीं क्योंकि यहां की यहां की इलेक्ट्रिक फिल्ड अलग है तो यह एक पोटेंशल पे आ नहीं सकता इसलिए बिल्कुल गलत है तो अब आप पूछोगे सर सही तरीका क्या इसको solve करने का बच्चो इसको solve करने का सही तरीका तो बिल्कुल clear है द्यान से देखना जरा जैसे आपने बोला बच्चो यहाँ पर K1 है यहाँ पर पूरे में K2 है और यहाँ पर K3 है तो हमें कैसे पता चले कि कहां से कट करना है सुनो द्यान से बच्चो आपको यह तो पता चल गया कि भई हम यहाँ से कट नहीं कर सकते तो अब हमें क्या करना होगा सुनो बच्चो आपको यह पता चल गया कि भई यह अलग combination है यह अलग combination है तो हम इसको कि यह जो metal की plate है यह cut जाए कई बच्चो को doubt रहता सर पहले कहाँ से cut करें ऐसे करें अच्छे करें तो हमेसे जान रख़ो बच्चो ऐसे cut करो कि metal की plate cut नहीं चाहिए तो यहाँ पर देखो metal की plate ऐसे cut गई ठीक है और जैसे बच्चों यह metal की plate cut जाएगी अब यहां से देखो, यह ऐसा कुछ बन जाएगा, यह बचो ऐसा बन जाएगा, अगर तो metal की plate कार्ट दो, तो यहां पर K1, K2 हो जाएगा, और यहां बचो K3, K2 हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद आप फिर अलग-अलग कर सकते हो, यह दोनों series में हो गए, यह दोनों series में ह आगी होगी आपको यह, अब बचो हम इस question पर आएंगे, इस question को solve करेंगे, इसके सही answer तक पहुचेंगे, ठीक है, जड़ा देखते हैं, बचो यहां अगर आप देखो, ठीक है, question में क्या बोला गया है, और जड़ा आप बताईएगा यहां पर, समझेगा यहां पर, कि कैस कट करेंगे, देखो, बचो एक metal की plate देखो, यहां पर है, दिख रही होगी आपको, यह metal की plate, एक metal की plate बचो यहां पर आपको दिख रही होगी, यानि बैटरी बचो ऐसे लगाई जाएगी, है ना, बैटरी ऐसे लगाई जाएगी, तो मैंने आप से क्या बोला था, अगर म एक छोटी सी चीछ पूसता हूँ, इसका answer आप comment box में दे दीजेगा, बच्छो देखो, बच्छो अगर आप यहां से यहां पर आते हो, तो आपको क्या मिल ला है K3, K4, यहां से यहां पर आते हो तो आपको मिल ला है K2, K4, यहां से यहां पर आते हो तो आपको मिल ला है K1, K4, यानि कि यह सब अलग-अलग है, अलग-अलग है, तो क्या, मैं बच्चों, यहाँ पर ये बोल सकता हूँ, इसका अंसर आप comment box में देना, क्या बच्चों, यहाँ की electric field, यहाँ की electric field, यहाँ की electric field, same होगी, या अलग-अलग होगी, इसका answer आप दीजेगा, ठीक है, आप बच्चों, मैंने आपको क्या तरीका बताया था, मैंने आपको कहा था, ऐसे cut करो की metal की plate कटनी चाहिए, तो भई, यहाँ पर अगर आप देखो, तो cut करने का बच्चों, सबसे best way जो होगा, वो क्या बच्चों, एसे cut करो metal की plate कट गई, ऐसे cut करो भई यहाँ पर, तो metal की plate कट गई, बताओ सही है, ऐसे काटो की metal की plate, plate कटनी चाहिए, अब भई, जैसे ही आप ऐसे cut करोगे, देखो यहाँ आपके सामने ऐसा कुछ बनके आएगा, कि भई, यहाँ पर अगर हम देखें, तो एक बच्चो ये बन गया प्लेट कटनी चाहिए ठीक है ऐसा बन गया है न यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी अब बच्चो जड़ा K1, K2 यह सब समझ लो तो भई देखो यहां पर D by 2 में क्या है बच्चो K1 और नीचे क्या है K4 फिर उपर D by 2 यहां पर K4 बच्चो यहां पर K3 यहां पर K4 और ऐसे यह आपको दे रखा है बताओ यहां तक सौन में आता है यह सही तरीका है कोशन सौल करने का ऐसे कट करो कि मैटल की प्लेट कटनी चाहिए चलो आगे बढ़ो अब बच्चो यह दोनों किसमे हैं सिरीज में है ठीक है आप चाहो तो इनको ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो कैसे भई आप इसको ऐसे ड्रॉ कर लो ऐसे ठीक फिर यहां पर ऐसे ड्रॉ कर लो फिर यहां पर ऐसे ड्रॉ कर लो मुझे लगता है इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी और बचो रही बात इसकी, तो ये K1, ये K4, ये K2, ये K3, यहाँ पर K4, यहाँ पर K4, तो क्या बोलोगे, कि सर ये दोनों किसमे है, सिरीज में, ये दोनों किसमे है, सिरीज में, ये दोनों किसमे है, सिरीज में, फिर ये तीनों आपस में क्या है, पैरलल, ठीक है, आप लिखोगे, A, Epsilon 0, K, divided by, और D, बच्चो, यहाँ पर D by 2 है, यह D कितना है, D by 2 है, तो हम लिखेंगे, बच्चो, A, मतलब जो भी एरिया है, A by 3, Epsilon 0, K1 by, separation D by 2 है, बच्चो, यहाँ पर लिखोगे, तो क्या लिखोगे, एरिया वही है, A by 3, Epsilon 0, यहाँ पर आ गया, K4, और D divided by, बच्चो, D by 2, एक बात बताओ, एरिया सम में A by 3 है, सेपरेंशन सम में D by 2 है, तो बच्चो, इतना पाट तो बारबर आपको common मिलेगा न, यह वाला पाट तो बारबर common मिला है, क्यों ना हम बच्चो, इसको C not माल ले कुछ, इसको C not माल ले, तो लिखना थोड़ा सास हो जाएगा, तो बच्चो, आप क्या बोल सकते हो, कि यह है C not K1, यह है C not K2, यह है C not K3, यह है C not K4, ठीक है, यहाँ पर है C not K4 और यह भी है C not K4, क्या ऐसा कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, अब बच्चो, एक बात बताओ, यह दोनों सिरीज में है, तो सिरीज में क्या होता है 1 upon C1 plus 1 upon C2 तो बच्चो अगर आप करोगे 1 upon C0 K1 plus 1 upon C0 K2 तो बच्चो सरी यहाँ पर क्या हैगा K4 भाई यह 1 है और यह 4 है तो ऐसा लिखेंगे बच्चो इसको अगर solve करो तो 1 by C0 तो common कर लिए आपने 1 by C0 को अंदर क्या है 1 by K1 plus 1 by K4 इसको अगर आप solve करो तो यह हो गया 1 by C0 यह हो गया बच्चो K1 plus K4 divided by K1 K4 लेकिन यह तो 1 by C की value आ रही है तो बच्चो C की value कितनी आजेगी K1 K4 divided by K1 plus K4 और इंटू क्या हो जाएगा C0 हो जाएगा बताओ यह चीज़ समझ में आ गए मतलब इसका जो effective है वो बच्चो इतना है इसी तरह इसका effective क्या होगा K2 K4 by K2 plus K4 into C0 इसका बच्चो K3 K4 by K3 plus K4 C0 अब बताओ यह तीनों parallel में होंगे तो जाएगा देखना बच्चो यहाँ पर हम क्या करेंगे बताओ जो C equivalent आएगा वो क्या आएगा तो देखो जाएगा तीनों C को add कर दो तो बच्चो पहला क्या था K1 K4 divided by K1 plus K4 into C0 दूसरा क्या था K2 K4 divided by K2 plus K4 into C0 तीसरा क्या था बच्चो K3 K4 divided by K3 plus K4 और यहाँ पर क्या था C0 बच्चो हमसे यहाँ पर पूछा गया है equivalent K क्या होगा equivalent dielectric constant क्या होगा equivalent का मतलब क्या होता है कि अगर हम K1 K2 K3 K4 को हटा दें और उसकी जगे single K लेके आ जाएगा तो कैसे लिखोगी जड़ा देखो बच्चो C equivalent को लिखेंगे A epsilon not K by D है ना तो यह बच्चो K equivalent होगा और यहाँ से बच्चो C not common कर लो तो C not क्या था यह बच्चो था A by 3 epsilon not divided by D by 2 यही तो था ना C not A epsilon not by D और बच्चो अंदर क्या जाएगा वह आप देखी पा रहे हो K1 K4 K1 plus K4 है ना ऐसे लिख सकते हो K2 K4 divided by K2 plus K4 बहुती मज़ेदार question है ठेक है ऐसे बच्चो आप लिख सकते हो आप जड़ा यहाँ पर यह देखो बच्चो A epsilon not cancel हो गया D cancel हो गया बच्चो K कितना आया 2 by 3 times और यह पूरा लिख लो तो K1 by K1 plus K4 K2 by K2 plus K4 K3 by K3 plus K4 और बच्चो आप चाहो तो इसमें से पूरे में K4 common कर सकते हो तो यह आपका यहाँ पर need 2016 का जो question है उसका correct answer है और बच्चो गर option में देखो तो ऐसा कोई भी option आपको यहाँ पर नहीं दिया गया है तो मैं उम्मीद करता हूँ बच्चो यह concept आपको समझ में आया होगा और trick भी समझ में आई होगी कि cut ऐसे करो कि metal की plate कटनी चाहिए इससे बच्चो फाइदा ही होगा अगर आगे इस तरह का कोई भी question आता है तो आप कम से कम इस चीज को समझ पाओगे कि भाई कौन कौन से dielectric capacitor series में और कौन से parallel में पहले कैसे cut करना है ऐसे cut करना है कि ऐसे cut करना है बात साथ में आगई तो बच्चो देख लीजेगा इस पूरे solution को अच्छे से concept को समझ लीजेगा ठीक है और फिर जड़ा इसको और कहीं भी apply करके देखेगा ठीक है thank you